Welcome back to Aroma Bake Equipment. So आज हम बात करेंगे कि मार्केट में सस्ता ओवन, महँगा ओवन और महँगा ओवन और महँगा ओवन क्यों बिक रहा है। आपने कभी भी देखा होगा किसी को कॉल करते हैं आपको लगता होगा कि यार ये तो बहुत महँगा ओवन बेच रहा है। आप किसी को कॉल करते हैं अरे ये तो बहुत सस्ता बेच रहा है। तो गाइस घबराने वाली बात नहीं है, समझने वाली बात है, सिर्फ सिर्फ समझना है इसमें कि वो सस्ता और महँगा क्यों बेच रहा है। मैं लेकर आया हूँ तीन क्वालिटी के ओवन। ये हमारे पास एक ये ओवन है, एक ये ओवन है और एक ये ओवन, और दो तीनों के तीनों two deck four tray gas operated oven है। अब मैं तीनों में डिफरेंस बताऊंगा कि क्या डिफरेंस है इन तीनों में, और समझाऊंगा भी क्यों इनके प्राइस हाई होते हैं और क्यों इनके प्राइस लो होते हैं। इस वीडियो में बने रहिएगा और आगे तक जुड़े रहिएगा, देखते रहिएगा। इसमें मैं पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा इसमें कि 2 Deck 4 ट्रे इसमें क्या डिफरेंस है, इसमें क्या डिफरेंस है, इसमें क्या डिफरेंस है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक्स और सब्सक्राइब करें, ज़रूर करें प्लीज़, इससे मेरे को मोटिवेशन मिलता है। अगर आपको ये लगे कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है तो बाकियों के साथ भी शेयर ज़रूर करें। तो चलिए हम वीडियो में स्टार्ट करते हैं अब। तो जैसा कि आप ये देख रहे हैं 2 Deck 4 ट्रे, ये है 2 Deck 4 ट्रे और ये है 2 Deck 4 ट्रे। अब इन तीनों में डिफरेंस क्या है कि क्वालिटी। अब आप मार्केट में जाते होंगे, आपको देते होंगे जो सबसे सस्ता होगा वो ये, ये क्वालिटी देते होंगे। अब आप बोल रहे होंगे इसमें और इसमें फर्क क्या है। एग्जैक्टली ध्यान से देखें, इसमें कुछ फर्क नहीं है। मैं डिफरेंस वैसे दिखा देता हूं। देखिए ग्लास में डॉटेड दिख रहा है, इस ग्लास में डॉटेड नहीं है, राइट। इसमें यहाँ पे एक स्टील का ये निकला हुआ है, इसमें इसमें नहीं है, राइट। इसके अलावा आप मीटर ऑलमोस्ट सेम कंपनी का है, आप देख सकते हैं। बटन में इस पे कवर नहीं है, इस पे कवर है, ये देख रहे हैं आप, प्लास्टिक कवर है। इसके अलावा इस पे भी कवर है, उस पे कवर नहीं है। इसके अलावा आप यहाँ पे वार्निंग ये देख सकते हैं येलो कलर का, यहाँ पे वार्निंग है, इसमें छोटे-छोटे अक्षरों में लिखा हुआ। अब आप दूर से देखें ना तो आपको समझ में नहीं आएगा। जब आपके पास आती होगी इमेज, अगर वो इसका भेजता है कोई और वेंडर और कोई और वेंडर इसकी भेजता है फोटो, तो आप लोग ऐसे कंफ्यूज हो जाते हो, यार दोनों तो सेम है। बट ऐसा कुछ भी नहीं है, दोनों सेम नहीं है, इन दोनों में भी जमीन आसमान का फर्क है। ये सबसे सस्ता, मार्केट में सबसे सस्ता जो रेट दे रहा होगा उससे भी सस्ता आता है ये। क्योंकि देखो आज के टाइम पे जो वेंडर्स क्या करते हैं, अगर आपके पास पैसा है, मान लो सपोज करो आपके पास ही पैसा है, आप चाइना जाओ, बोलो कि भैया मुझे दस रुपए का ओवन चाहिए, आपको दस रुपए में बना के देंगे। आप बोलोगे बीस रुपए का चाहिए, बीस रुपए में बना के देंगे। आप बोलोगे दो सौ रुपए का चाहिए, दो सौ रुपए में भी बना के देंगे। इट मीन्स, शॉर्ट में बता देता हूँ मैं आपको, आप जितनी सस्ती मशीन बनाना चाहते हो, आप जितनी सस्ती मशीन बनाना चाहते हो उतनी सस्ती मशीन बन जाएगी। आप बस चाइना जाना है, आपको अपनी रिक्वायरमेंट देनी है, आपको अपना पैसा बताना है और उस हिसाब से मशीन आप इंपोर्ट कर सकते हैं। बशर्ते इसकी कोई वारंटी नहीं रहती, कोई गारंटी नहीं रहती, चलेगा चलेगा, नहीं चलेगा नहीं चलेगा। इसमें कट पीस यूज होता है। मैं अभी दिखाऊंगा इसमें कि और क्या क्या चीज़ डिफरेंसेस हैं, मैं दिखाता हूँ। मैं इसकी बात बताता हूँ। वैसे ही सेम ये अपर क्वालिटी में है, इससे अपर क्वालिटी में, मतलब ये दोनों सेम फैक्ट्री की है। अगर आप सोचो कि ये दूसरी जगह से ले आए हैं, वो दूसरी जगह से, नहीं, एक ही फैक्ट्री में quality चेंज है, ये सस्ती है जो सस्ते चाहिए, और ये थोड़ा महँगा है क्योंकि इसमें अपर है कुछ। तो अब मैं वो बताने जा रहा हूँ इसमें क्या क्या अपर है इन दोनों में, और ये तीसरे ओवन को मैं बाद में एलोबरेट करूँगा। बाकी इसकी वीडियो मैंने पूरे Youtube में डाल रखी है, प्लीज़ जाके देखें अगर आपको पर्सनली पूरा इसका ही देखना है वीडियो। तो ये मैं इसलिए वीडियो बना रहा हूँ, इस वीडियो को बनाने का मोटिव ये है कि मेरे पास बहुत से आता है कि अरे आपका महँगा है, आपका ओवन महँगा है। गाइज यस, ये भी 2 Deck 4 ट्रे है, ये भी 2 Deck 4 ट्रे है, ये भी 2 Deck 4 ट्रे है, बट तीनों के रेट डिफरेंट है। क्यों है, इसका कारण हम इसी वीडियो में जानेंगे। तो दिखाने का मैं अब समझाता हूं मैं आपको। आप फ्रंट फ्रंट एसएस देख रहे हैं। अब quality चेंज और प्राइस चेंज कैसे होता है? जब स्टील की थिकनेस, मोटाई कम और ज्यादा रहेगी तो ऑफकोर्स quality चेंज होगी, रेट गिरेगा, राइट। तो इसलिए ये सस्ता है। इसके बाद इस पोर्शन से, ये जो मेरा हाथ दिख रहा है आपको मैं पूरा दिखाता हूं, ले आओ कैमरा इधर। इस पोर्शन से ये पूरा वो चद्दर से बना हुआ है जिससे पुराने जमाने में पेटियां या अभी भी पेटियां या चिमनी वगैरह बनती है। देखो वो क्रैक आ चुका है, कितना पतला, कितना छोटा है, मतलब कितना पतला शीट है ये। ये देखिए, ये देखिए, ये ब्रेकेज, ये देखना कितना पतला है, मैं आपको दिखा सकता हूं। तो ये सारी कॉस्ट कटिंग करी जाती है। इलेक्ट्रॉनिक में कॉस्ट कटिंग भी होती है। इलेक्ट्रॉनिक आप लोग सोचते होंगे ना बिजली में क्या कॉस्ट कटिंग, ये मीटर, ये मीटर सेम कंपनी की है, लूसी लूसी, बट दोनों कंपनी की इसकी मीटर का जो वोल्टेज फ्लक्चुएशन रेशियो है, जैसे आप स्टेबलाइजर लेने जाते हैं, स्टेबलाइजर तो स्टेबलाइजर होना चाहिए ना, एक ही कंपनी की एक रेशियो आती है, 200 से 300 रेंज, 300 से 400 रेंज, 400 से 500 रेंज, मतलब एक रेंज आती है। मतलब 200 आपकी वोल्टेज 80 degree to 120 degree, 220 degree, 230, 280 degree तक झेलना चाहिए, तो इसका एक रेशियो आता है। वैसे ही इन मीटरों का भी रेशियो आता है। तो अगर आप सस्ता कम रेशियो वाला लेंगे तो आपको ये कम का पड़ेगा, रेट कम का पड़ेगा मीटर, वैसे ही ये ज्यादा का पड़ेगा। तो रेंज रेंज का फर्क है। अब कॉस्ट कटिंग करनी है, ऑफकोर्स मुझे ये सस्ता बेचना है, क्योंकि मैं अगर बोलता हूं कि अगर आ, मुझे सस्ता बेचना है तो मैं मैं ऑफकोर्स चाइना में जाकर बोलूंगा भैया मेरे को सस्ती मशीन दे दो, मार्केट में सस्ती बेचनी है। तो अब सारे लोग सोचते हैं भाई two deck four tray, two deck four tray, but वो ये लोग quality नहीं देखते। ध्यान से देखेंगे तो आपको लगेगा बिल्कुल सेम है, सेम ही चीज दे रहे हैं, बट ये महँगा दे रहा है। अब इसमें एक और फर्क बताता हूँ। इस शीट, इसमें भी सेम चादर है, बट इसकी थिकनेस आपको मैं एक, इसकी थिकनेस हाई है इससे, आप आवाज सुन रहे होंगे, इसकी थिकनेस इससे हाई है, मोटा है और वेट में ज्यादा है। तो सर एक चीज क्लियर है ना कि आप अगर चीज मोटा लेंगे, हायर लेंगे, वेट ज्यादा रहेगा तो ऑफकोर्स उसका भी रेट बढ़ेगा। वैसे ज्यादा डिफरेंस नहीं है बट फिर भी है। तो मैं इस ये वीडियो को बनाने का मोटिव ही यही है कि मैं आपको ये चीज पूरी तरीके से बता दूं। तो ये भी चद्दर से बना हुआ है, जैसे पेटियां बनती हैं, ये भी चद्दर से बना, पेटियां बनती हैं। ये स्टील है बट थिकनेस कम है, ये स्टील है थोड़ा सा ज्यादा है।
इस दोनों में डिफरेंस मीटर का भी है बट क्वालिटी का। मैं पैनल अंदर का मैं दिखाऊँगा इसी वीडियो में, बने रहिएगा। मैं पैनल खोल के दिखाऊँगा, मुझे खोलने में टाइम लगेगा तो मैं आगे वीडियो में बनाऊँगा। इसके अलावा हम आ जाते हैं अंदर। अंदर के जो बेकिंग एरिया है, इसमें और इसमें जमीन और आसमान का फर्क है। अब मैं आपको दिखाता हूं इनका बर्नर, जो कि आप लोग सरप्राइज हो जाओगे। तो मैं इसका बर्नर दिखा देता हूं। बर्नर देखो ध्यान से, ये पूरा बर्नर देख रहे हैं आप, लोहे से बना हुआ है। आपको ध्यान से देखेंगे दिख रहा है, ये मैं दिखाता हूं आपको हटा के। ये देखिए, ये पूरा रस्ट खाया हुआ है, ये पूरा लोहे से बना हुआ है, देख रहे हैं। कॉस्ट कटिंग, अब बर्नर लोहे का बना हुआ है, ऑफ कोर्स बर्नर लोहे का, प्लस इसका जो हीट पैनल है, आवाज सुन रहे हैं आप, आपकी अंदर की ये जो कॉस्ट कटिंग होती है ना गाइस, यहाँ होती है आपकी बेकिंग, इसमें कभी भी प्रॉपर नहीं हो सकती, कभी भी बढ़िया नहीं हो सकती। अब इसमें आ जाते हैं हम लोग, आइए। इसकी जो बर्नर की क्वालिटी है उससे बेटर है, प्लस इसका ये देखिए, ये थिकनेस इसकी मोटी है, प्लस बेस मोटा है, बेकिंग एरिया बढ़िया है। अब आपको, अब आपको समझ में आ रहा होगा कि हाँ यार डिफरेंस तो है, राइट। अब मैं वही चीज, मैं आपको वही चीज मैं तब से बताने की कोशिश कर रहा हूं कि इनमें ये जो सबसे बड़ा डिफरेंस आता है बेकिंग एरिया, इसके बाद कंट्रोल पैनल, साइड का पैनल मैं अभी खोल के दिखाऊँगा। अब गाइज आप खुद सोचो कि इतना अगर डिफरेंस है steel quality, burner and all, तो कॉस्ट कटिंग तो हो रही है ना गाइज। अब आप बोलते हो कि 2 Deck 4 Tray मुझे सस्ता मिल रहा है, मुझे महँगा मिल रहा है, समझ रहे हो, बहुत सस्ता मिल रहा है। हाँ तो मिलेगा, मार्केट में हर तरीके की क्वालिटी है, हर तरीके की क्वालिटी मिलेगी आपको। सस्ता चाहिए सस्ता मिलेगा, महँगा चाहिए महँगा मिलेगा, डिपेंड करता है क्या ये चल पाएगा, कितने दिन चलाओगे आप, कितने दिन चल पाएगा। ये एक दिन गर्म होगा और बर्नर गल जाएगा, ये टाइम लेगा, सिंपल सी बात है। वैसे ही इस पर कोई वारंटी नहीं है, इस पर 1 ईयर की वारंटी मिलती है क्योंकि इसकी क्वालिटी अच्छी है और जो ये हम बेच रहे हैं अगर, तो हमें पता है कि ये जल्दी ख़राब नहीं होगा, कम से कम एक साल तो चल ही जाएगा। <laughs> खैर अब हम आते हैं 2 Deck 4 Tray अपने Deck Oven पे। तो ये 2 Deck 4 Tray Gas Oven जो हम एक्चुअल में इसे सेल आउट करते हैं, अब इसे सेल आउट करते हैं हम लोग, जो इसकी पूरी वीडियो मैंने डाल रखी है Youtube पे, उसे देखें ज़रूर। बट मैं इसमें फिर भी बता दूं, इसका कंट्रोल पैनल देख रहे हैं आप, बिल्कुल डिफरेंट है, गेट का सिस्टम बिल्कुल डिफरेंट है। अगर मैंने चेंजेस कराए हैं इसके अंदर चेंजेस हैं कुछ, और पूरा का पूरा स्टेनलेस स्टील है, ये भी स्टेनलेस स्टील है, ये भी स्टेनलेस स्टील है, इसके साथ पैनल है पूरा स्टेनलेस स्टील है। ये पूरा पैनल आप, मैंने पूरा खोल के दिखाता हूँ, मैं पूरी वीडियो खोल के दिखाता हूँ हर किसी को 2 Deck 4 Tray में, ये आप देख सकते हैं। इसके बाद इसका बेस प्लस मैंने जो आपको बर्नर दिखाया, मैं बर्नर इसका भी दिखाता हूँ, दिखाओ जरा।
ये हमारा एल्यूमिनाइज्ड बर्नर है, आप देख सकते हैं। अगर आपको लगता है चेक करना है तो आप मेरे फैक्ट्री विजिट कर कर सकते हैं, हमारे शोरूम आ सकते हैं, आप आके देख सकते हैं, आप हाथों से टच करके आप देख सकते हैं, तब आपको पता चलेगा कि क्वालिटी में कितना डिफरेंस आता है। इसके अलावा इसमें गेज और थिकनेस आप सब कुछ जो चेक करना चाहते हैं, आइए आके देखिए, समझिए, तो आपको पता लगेगा। तो ये जो हमारा पूरा वीडियो है two deck four tray gas oven, two deck four tray gas oven और two deck four tray gas oven, मतलब यूँ कह लीजिए अच्छी क्वालिटी, थोड़ी बहुत अच्छी क्वालिटी, घटिया क्वालिटी। अब मार्केट में सावधान रहिए, सतर्क रहिए और सोचिए कि आपको कौन सी क्वालिटी दी जा रही है, सस्ती, महँगी, महँगी या सुपर महँगी। मतलब सस्ता महँगा कुछ नहीं होता, सारी क्वालिटी का खेल है। अगर आपके ओवन में कॉस्ट कटिंग नहीं हो रखी है, इसका मतलब वो महँगा है, और क्वालिटी इंक्रीज है तो वो और महँगा पड़ेगा। अब जैसे साल्वा का ओवन है, वन डेक टू ट्रे चार लाख का है, क्यों है? लोग फिर भी लेते हैं ना, पर है ना महँगा। तो इसी तरीके से ये <laughs> 2 Deck 4 ट्रे मतलब आपका आ जाएगा कम से कम छह मशीन आ जाएगी, छह से सात मशीन आ जाएगी आपको ये, बट साल्वा का एक वन डेक टू ट्रे ही आएगा। तो समझने वाली बात है कि सबका अपना अपना रेट है, सबकी अपनी अपनी क्वालिटी है, उसी हिसाब से सबकी अपनी अपनी मार्केटिंग है। तो कोई रेट हाई और कोई ज़्यादा नहीं है किसी के लिए, बस आपको चूज करना है कि आपको किस तरीके का मशीन चाहिए। तो चलिए अब हम पैनल खोल के दिखाते हैं आपको। तो देख रख-, देख सकते हो कि एक पैनल ये निकला, एक पैनल अभी निकालूंगा। तो इसमें क्या हो रहा है कि देखो ये जो चद्दरें होती हैं ना, जैसे मशीन बनाते वक्त हमें कट पीस पड़ता है, मतलब एक शीट खराब हो गई या मतलब कट पीस कुछ बनाने में हमें कट पीस बच जाता है, तो उससे दो पैनल बना दिया। तो कॉस्ट कटिंग ऐसे भी होता है कि हम जो रफ वर्क है, रफ शीट है, उसको हम कैसे यूज़ में ले आएँ। तो बस इसी को यूज़ में लेके आ रहे हैं। आप इसकी थिकनेस देखेंगे आप हैरान हो जाएंगे इसकी थिकनेस कितनी है। तो अब ये देखिए दो पैनल बना दिया, सिंगल पैनल भी बन सकता था बट नहीं, क्योंकि सिंगल पैनल इसलिए नहीं बनाया क्योंकि शीट को हम कॉस्ट कटिंग में यूज कर सकते हैं। तो देखिए इस वाले ओवन में देखिए कॉस्ट कटिंग भी की गई है बट उसको एक अच्छे तरीके से मेंटेन भी किया है। खैर मैं वो भी दिखा देता हूँ आपको। जैसे इन्होंने शीट के ऊपर शीट नहीं लगाया, जैसे उसमें था शीट के ऊपर शीट लगा दिया, बट इसके अंदर क्या है, शीट के बाद देखिए बेंडिंग दे रखा है, यहाँ पे एक पार्ट बना रखा है ताकि शीट भी इजीली लग जाए। तो देखिए आप समझ सकते हैं कि अगर हम ये भी चेंजेस होते हैं तो उसमें पैसे थोड़े ना थोड़े बढ़ते ही हैं। तो देखो गाइज, जहां पे कॉस्ट कटिंग होगी वो सस्ती मिलेगी ही मिलेगी, और जहां पे कॉस्ट कटिंग नहीं होगी वो थोड़ी महंगी मिलेगी ही मिलेगी। अगर हम देखें अब पैनल को, इसके पैनल को और इसके पैनल को ध्यान से देखें, तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं दिखेगा आपको, बट ये चीज़ ध्यान से देखेंगे तो ये प्योर कप कॉपर नहीं है, ये आप देख सकते हैं, और ये प्योर कॉपर है। अब इसके अलावा जो कंट्रोल्स हैं सेम कंपनी के हैं। अब रह जाती है बात गेम, ये देखो आप बर्नर देख रहे हैं, काला काला दिख रहा है, ये, ये लोहे से बना हुआ है। आप इधर दिखाओ, पैनल दिखाओ, इधर देख रहे हैं सर गाइस, ये देखो, ये ये लोहे से बना हुआ है ये। अब इधर दिखाओ, बट लोहे की क्वालिटी है, सीमलेस पाइप है, ये यूज हुआ है, तो फर्क है ना गाइस। अब हमारा देखिए, हम दिखाते हैं अपना, ये देखिए फर्क पता चल रहा है। तो ये हमारा बर्नर बर्नर बनता है जिससे। तो अब सोचो गाइस, आप लोग खुद सोचो, मैं तो आपके सामने अब तीनों चीज डाल दिया जिससे आपको चीजें क्लियर हो। मैंने पहली बार इसका खोला तो मुझे दिखा कि अरे ये सिस्टम भी है इनमें। तो खैर मैं सेकंड भी खोलता हूँ ताकि आपको चीज क्लियर हो जाए। अरे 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 चल रहा है ना वीडियो, ठीक है। तो डिफरेंस मैं आपको चीजें दिखा दूं। यहाँ पे इस वाले में गैस का सोनेट वॉल्व चेंज है, इसमें नॉर्मल है, इसमें हैवी ड्यूटी में लगा हुआ है। तो कॉस्ट कटिंग यहाँ पे भी होती है, यहाँ पे भी होती है और वहां पे भी होती है। डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड के हैं तीनों में। टीएस का है यहाँ, यह है चिंगडिक्स, चिंगडिक्स है यहाँ पे, और यहाँ पे है सीएटी, सीएटी। तो गाइज ये डिफरेंट डिफरेंट आप देख सकते हैं, जब यहाँ पे कॉस्ट कटिंग हुई है, यहाँ पे कॉस्ट कटिंग हुई है, वहां पे कॉस्ट कटिंग है, तो ये कॉस्ट कटिंग क्या चीज है? तो गाइज सस्ता महंगा ये फर्क आप इस वजह से है। अब ये देखिए, ये चादर लगा रखा है इन्होंने, जो ये देखिए वेल्डिंग करके टुकड़ा लगा रखा है इन्होंने, हमारे में टुकड़े नहीं लगे हुए हैं, देख रहे हैं आप। प्लस हमने इसके अंदर ग्लास वूल ताकि हीट बाहर ना आए बर्नर के पास से। आप देखिए, दिखा देता हूं मैं, दिखाओ, देखिए ये इंसुलेटेड देख रहे हैं, ये ग्लास, हमने ग्लास वूल लगा रखा है यहाँ पे, ये ताकि हीट बाहर ना आए, लूज ना करे। और यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे नहीं है, सिर्फ पेच कस दिया है, दैट्स इट। इसके अलावा आप यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं जो पैनल है किस तरीके से डिज़ाइन किया हुआ है। इनका थर्मोस्टेट यहाँ पे लगा हुआ है, जहाँ पे हीट यूँ समझ लीजिए कि मेंटेन ही रहता है अंदर की तरफ हीट, तो आपको हीट दिखाता है। हमारा जो थर्मोस्टेट है यहाँ पे लगा हुआ है फ्रंट में, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमें हीट लॉस होता है ना, अगर फ्रंट से, यहाँ से फ्रंट से, तो हमें हीट टेम्परेचर पता लगता है कि हाँ टेम्परेचर लॉस हो रहा है, तो वो अपने आप मेंटेन करता है। तो गाइज इसमें कभी भी टेम्परेचर आपको एक्यूरेट नहीं बताएगा। इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे भी थर्मोस्टेट पीछे यूज़ किया हुआ है, बट इसमें जो थर्मोस्टेट मुझे लग रहा है देखने में क्वालिटी इसकी ज़्यादा अच्छी है। सी गाइज <laughs> तो इसकी क्वालिटी थोड़ी ज़्यादा अच्छी है उस वाले की थर्मोस्टेट की इससे। तो, तो ये आपको अब समझ में आ चुका होगा कि क्वालिटी में डिफरेंस है, लोगों की बेकरी मशीन्स में डिफरेंट है, डिफरेंस है, पैसे उसी हिसाब से है, उसी हिसाब से कोई महंगा कोई सस्ता नहीं है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेशन वाली लगी हो, अगर आपको ये लगता है कि ये किसी को शेयर करी जाए और उसकी भी नॉलेज बढ़ाई जाए, तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करें।